Hello everyone, welcome back. So आज का टॉपिक है हमारा geneticcode. So let's start. First हम कभी पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन। geneticcode क्या होते हैं? Genetic code the sequence of nucleotide in deoxyribonucleic acid DNA and ribonucleic acid RNA that determine the amino acid sequence of protein. तो हम geneticcode बेसिकली क्या होता है? geneticcode पर्टिकुलर टाइप का न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होता है जो एमआरएनए पे पाया जाता है। तो आगे पढ़ते हैं। Though the linear sequence of nucleotide in DNA contain the information for protein sequence, protein are not made directly from DNA. Instead, a messenger RNA mRNA molecule is synthesized from the DNA and direct the formation of the protein. तो देखिए क्या होता है इसमें, डीएनए से जब हम डीएनए से जब हम एमआरएनए बनाते हैं तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन, और जब एमआरएनए से प्रोटीन बनता है तो उस प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसलेशन, और इसी प्रोसेस को पूरा बोलते हैं जीन एक्सप्रेशन। तो जब तक के डीएनए से एमआरएनए नहीं बनेगा, एमआरएनए से प्रोटीन नहीं बनेगा, तब तक geneticcode, जब तक डीएनए से एमआरएनए नहीं बनेगा तब तक प्रोटीन नहीं बन पाता। तो इसलिए ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन दोनों ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस हैं जिससे प्रोटीन सिंथेसिस होता है। तो डायरेक्टली डीएनए से तो बनता नहीं है, एमआरएनए भी इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसमें यही लिखा है। आगे बढ़ते हैं। RNA is composed four nucleotide. RNA compose करता है चार न्यूक्लियोटाइड जो कि एडेनाइन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल। और अगर हम डीएनए को देखें तो यूरेसिल की जगह थायमीन होता है। तो आगे बढ़ते हैं। Three adjacent nucleotide constitute a unit known as codon. Codon क्या होता है? कोडोन हो थ्री एडजेसेंट न्यूक्लियोटाइड का जुड़ना, उसको हम कोडोन कहते हैं। Which code for amino acid, जो कि अमीनो एसिड को कोड करते हैं। For example sequence A U G is a codon that specify the amino acid methionine. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं, देखिए geneticcode बेसिकली क्या होता है तो पता ही चल गया। geneticcode पर्टिकुलर टाइप का न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होता है जो एमआरएनए पे पाया जाता है। तो इसमें क्या होता है, जेनेटिक geneticcode के अकॉर्डिंग अमीनो एसिड आते हैं और वो अमीनो एसिड geneticcode के अकॉर्डिंग आते हैं और आपस में पेप्टाइड बॉन्ड बनाते हैं। थ्रू पेप्टाइड बॉन्ड, देखो जैसे ये है geneticcode पे जो है अमीनो एसिड आए और उनके अकॉर्डिंग उन्होंने पेप्टाइड बॉन्ड बनाए और पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू वो जुड़ते हैं आपस में और प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है। और इसमें क्या होता है, डिफरेंट geneticcode के लिए डिफरेंट अमीनो एसिड होता है, तो डिफरेंट अमीनो एसिड आपस में जुड़कर बनाते हैं पेप्टाइड पॉलीपेप्टाइड चेन। तो हम इसमें पढ़ते हैं, इसमें क्या लिखा है, थ्री ये तो हमने पढ़ लिया। For example sequence of A U G is a codon that specify amino acid methionine. तो स्पेसिफिक ए यू जी कोडोन होता है वो स्पेसिफिक एमिनो एसिड मिथोनिन को स्पेसिफाई करता है। और इसमें क्या होता है, सिक्सटी फोर पॉसिबल कोडोन होते हैं, फोर की पावर थ्री करें तो उसको हम जब सॉल्व करते हैं तो सिक्सटी फोर पॉसिबल होते हैं codon. Three of which do not code, जिसमें से तीन जो होते हैं वो कोड नहीं करते हैं अमीनो एसिड, जो कि किस, किस लिए काम आते हैं, टर्मिनेशन में काम आते हैं तीन अमीनो एसिड, तो वो प्रोटीन कोड जो अमीनो एसिड कोड नहीं करते। रिमेनिंग 61 कोडोन जो होते हैं वो 20 अमीनो एसिड बनाते हैं और प्रोटीन बनता है उनसे। The AUG codon is addition to coding for methionine. AUG जो कोडोन होता है वो स्पेसिफाई करता है, कोडिंग करता है मिथोनिन की, जो कि पाया जाता है बिगनिंग ऑफ एवरी एमआरएनए, शुरुआती, शुरुआत में पाया जाता है। And indicate the start of a protein. और ये जो होता है माना जाता है कि, अ, ये जो होता है हमारा स्टार्टर प्रोटीन होता है। Methionine and tryptophan, methionine and tryptophan are the only two amino acid that are coded for by just a single codon. जो हमारे पास ये दो, अ, क्या अमीनो एसिड हैं ये सिर्फ सिंगल कोडोन से फॉर्म होते हैं। मिथोनिन ए यू जी से होता है और ट्रिप्टोफैन यू जी जी से होते हैं। ये दो, ये दो अमीनो एसिड ऐसे हैं जो कि सिंगल कोडोन से कोड होते हैं। The other 18 amino acid are coded for by 2 to 6 codon. और जो तो जो हमारे पास 18 अमीनो एसिड होते हैं बचे हुए वो कोड होते हैं 2 टू 6 कोडोन से, because most of the 20 amino acid are coded by more than one codon. क्योंकि जो 20 अमीनो एसिड होते हैं वो कोड होते हैं एक से ज़्यादा कोडोन से। The code is called G degenerate. Next हम देखेंगे कि कैसे 4 नाइट्रोजनस बेस से 64 कोडॉन का फॉर्मेशन होता है। तो लेट्स स्टार्ट। तो इसमें हम देखते हैं फर्स्ट लेटर में देखिए इसमें क्या है, यू सी ए जी हमारे 4 बेस हैं और इसमें सेकंड उसमें भी यू सी ए जी 4 हैं और सा-, सामने इनके बॉक्स की तरफ देखिए U C A G, U C A G nitrogenous base हैं, अलग अलग उसमें दे रखे हैं बॉक्स में। तो सबसे पहले क्या होता है, ये वाला यू लेंगे हम, फिर ये लेंगे यू और ये सामने जो इसके फ्रंट में है ये लेंगे यू, तो यू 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 बन जाएगा, इससे एक अमीनो एसिड फॉर्म होगा। उसके बाद दूसरे देखेंगे हम, दूसरा एग्जांपल लेते हैं, फिर हम यू लेंगे, फिर ये वाला यू लेंगे, उसके बाद हम लेंगे सी सामने इसके जो फ्रंट में है बॉक्स के, तो बनेगा हमारे पास यू यू सी, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं नीचे, देखिए इस वाले बॉक्स में, इसमें क्या लिया सबसे पहले हमने ए, ये वाला ए, फिर ये यू और उसके बाद इसके ही फ्रंट में सामने ये यू, तो ये क्या बन गया ए ए यू यू, ठीक है। तो समझ में आ गया आपके। नेक्स्ट देखिए, अ, हम जैसे लेते हैं ये वाला यू, वो ए, सॉरी ए, और ये वाला यू और उसके बाद लिया हमने जी, ठीक है। तो क्या बन गया ए यू जी, जिससे हमारा, अ, अमीनो एसिड फॉर्म हुआ मिथोनिन, ठीक है, जो कि मिथोनिन की फॉर्मेशन करता है अमीनो एसिड की। तो जैसे कि अब देखिए आप ये वाला, ये वाला, तो अब जैसे देखिए ये वाला ए, ए, यू ए ए, तो हमने सबसे पहले क्या लिया यू, उसके बाद ए, उसके बाद हमने फ्रंट में इसके क्या है ए, ये हमारा बन गया यू ए ए। तो ये क्या है हमारा स्टॉप कोडोन, ठीक है, जो कि टर्मिनेशन कोडोन होता है। उसके बाद इसके नीचे ही ये बन रहा है यू ए और इसके सामने फ्रंट में है जी, तो क्या बना यू ए जी, तो ये भी स्टॉप कोडोन है। हमारे पास 3 स्टॉप कोडोन है, ध्यान से देखिए ये 3 स्टॉप कोडोन है हमारे पास जो कि टर्मिनेशन में यूज़ होते हैं। तो टेबल आपको समझ में आ गई होगी अच्छे से, बहुत इजी है, बस आपको तरीका आना चाहिए कैसे बनानी है। और देखिए इसके फ्रंट में आपको दिख ही रहा है कि, अ, जब हमने इको-, इस, इन कोडोन से, स्पेसिफिक कोडोन से हमें एक स्पेसिफिक अमीनो एसिड मिल रहा है। तो ये देखिए इससे भी मिला, इसके आगे ये लिखा है, सबके आगे इनके अमीनो एसिड लिखे हैं जो कि जिससे ये फॉर्म हो रहे हैं। ठीक है, तो ये जो हो गई हमारी टेबल हो गई, ये ज़रूर आती है हमें इस टॉपिक के साथ ही टेबल बनानी होती है, तो आपको समझ में आ गई होगी इजीली टेबल। तो टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ geneticcode. तो ओके बाय। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।